हेलो एवरीवन, आज हम बनाएँगे पान की ड्रिंक्स holispecial. उसके लिए ये पान के पत्ते लिए हैं, इनमें जो डंठल है वो निकाल देंगे हम कैंची के हेल्प से। आप देख सकते हो कि मैंने सभी पत्तों के डंठल निकाल दिए हैं बीच में से, और क्योंकि ये जो बहुत हार्ड होता है और ये कड़वा भी कर देगा हमारी ड्रिंक को, तो हम सभी डंठल को निकाल कर ले लेंगे पान के पत्ते को। तो आप देख सकते हो मैंने सारे ही डंठल निकाल दिए हैं और इनको मैं कट करके ले लूँगी पीसेज में। आप देख सकते हो कि सारे ही पान के पत्ते मैंने कट करके ले लिए हैं। अब मैं इनको एक मिक्सी जार में डाल लूँगी और उसके बाद मैं इसके अंदर थोड़ी सी डाल दूँगी सौंफ। सौंफ के बिना ये ड्रिंक अधूरी है, तो अब मैं इसके अंदर थोड़ी सी सौंफ डाल रही हूँ और उसके बाद मैं डाल दूँगी इसके अंदर दो फ्लेवर के लिए इलायची हरी, और ये मैंने डाला है कोकोनट पाउडर, थोड़ा सा तीन, तीन चम्मच कोकोनट पाउडर है ये। तो उसके बाद मैं इसको ग्राइंड कर लूँगी। पीसने के बाद देख सकते हो आप कितना अच्छा फाइन पेस्ट बना है इसका। ये सारा ही जो साइड में लग गया है वो चम्मच की हेल्प से हम इन्हें बाहर निकाल लेंगे। और इस देख सकते हो आप कितना अच्छा पेस्ट है। अब मैं ये गुलकंद ले रही हूँ, ये, ये गुलाब की पत्तियों से और चीनी से बनाया हुआ होता है। अब ये दो चम्मच गुलकंद है, ये मैं सारा ही इसके अंदर डाल लूँगी। मैं क्या करूँगी कि चुटकी भर जो ग्रीन कलर ले लिया है मैंने, उसको पानी में भिगो कर ले लिया है। अब इसी के अंदर मैं इसको डाल दूँगी। ये ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहें तो डाल सकते हो, वरना स्किप भी कर सकते हो। अभी मैंने ये मिश्री, धागे वाली मिश्री है जिसको फाइन पीस लिया है और उसके अंदर मैं ये तीन चम्मच भर के मैंने डाली है और अब मैं इसको पीस लूँगी। आप देख सकते हो कितना अच्छा कलर आया है इसके अंदर और बहुत अच्छा पेस्ट भी बना है, तो बिल्कुल फाइन पिस गया है ये। तो अब मैं एक बड़ा जार लूँगी, उसके अंदर मैं दो से तीन चम्मच भर के वनीला आइसक्रीम के डालूँगी। वनीला आइसक्रीम से ये बहुत अच्छा बनता है, इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है पान वाले सोट का। तो आप देख सकते हो मैं तीन चम्मच इसके अंदर वनीला आइसक्रीम डाल दी है और तीन ही चम्मच मैं इसके अंदर पान का पेस्ट भी ऐड कर दूँगी। अब इसके अंदर मैं चिल्ड दूध डाल रही हूँ। ये आप ठंडा ही दूध इसमें इस्तेमाल करना, गर्म दूध इसमें मत डालना। तो मैंने ये दो गिलास इसमें दूध डाल दिया है। अब इसको मैं ग्राइंड कर कर ले लूँगी। अब आप देख सकते हो बिल्कुल बहुत अच्छे से बनकर ये हमारी ड्रिंक तैयार हो गई है। इस होली पर ये वाली ड्रिंक आप ज़रूर ट्राई करना, बहुत अच्छा फ्लेवर होता है और बहुत अच्छा जल्दी से तैयार भी होती है और बच्चे से बड़े तक सभी को ये पसंद आने वाली ड्रिंक है। आप एक बार इसको बनाओगे ना तो बच्चे आपसे इसे बार-बार मांग के बनवाएँगे। अगर आपको मेरा वीडियो, मेरी रेसिपी पसंद आई तो आप मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Happy Holi, bye, take care.